Hello everyone, welcome to online classes. आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं रशियन इकोनॉमी के बारे में। इससे पहले प्रीवियस क्लासेस में हम लोगों ने पढ़ा था Russian empire, Tsar Nicholas two को समझा था कि रशियन एम्पायर कैसा था, सार निकोलस टू वहाँ रूल कर रहे थे। उसके अलावा हमने पढ़ा था कि जो रशिया में रेवोल्यूशन आई थी, तो रेवोल्यूशन कैसे आई थी, रेवोल्यूशन में क्या-क्या हुआ था। अभी जो Russian Revolution आएगी तो उसके पीछे क्या होगा, पूरा का पूरा बैकग्राउंड होगा, पूरा का पूरा एक कंडीशन होगी रशिया में, ऐसी परेशानियाँ होगी जिसके कारण रेवोल्यूशन आएगी। अब ऐसा तो नहीं है कि रातों रात लोग सोए थे और सुबह हुआ कि चलो आज मन होता है रेवोल्यूशन करते हैं, आज क्रांति लाते हैं, ऐसा नहीं हुआ होगा। लोगों को परेशान हुए होंगे, लोग को बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ा होगा और उस परेशानी के कारण लोग को जो हार्डशिप वहाँ पर झेलनी पड़ी होगी, उस सारी परेशानी के कारण क्या हुआ होगा, वहाँ पर रेवोल्यूशन आया होगा रशिया में। जैसे कि Socialism in Europe पढ़े थे तो जो पूरे यूरोप में सोशलिज्म की आइडियोलॉजी से एक चेंज आई थी। तो बेसिकली क्या था, पूरे यूरोप में एक परेशानी थी, हमने देखा था इंडस्ट्रियल सोसाइटी थी, एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। अभी देखिए तो उससे क्या हुआ था, सोशलिज्म की आइडियोलॉजी पूरे यूरोप में फैली थी और चेंज आया था। तो वही हम देखेंगे रशिया में भी ऐसी क्या परेशानी रही है, रशिया में भी ऐसी वर्कर्स हो या रशियन सोसाइटी में, रशियन इकोनॉमिक लेवल पर क्या परेशानी रही है जिससे के कारण क्या हुआ है, रेवोल्यूशन यहाँ पर आया है। तो वही हम समझेंगे यहाँ पर क्या होंगे, रशियन आपकी जो टॉपिक है, रशियन जो बैकग्राउंड है एक आपके बुक में दिया हुआ है जो topic Russian society and Russian economy, तो हम उसे दो पार्ट में मैंने स्प्लिट कर लिया, दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है, जिससे आपको समझने में बहुत आसानी होगी। एक रशियन इकोनॉमी हम अच्छे से समझ लेंगे और एक नेक्स्ट वीडियो जो हम बनाएंगे उसमें हम रशियन सोसाइटी समझ लेंगे, जिससे आपको एक पूरा पूरा बैकग्राउंड समझ, समझ में आ जाएगा कि रशिया में बेसिकली जो परेशानी क्या थी, एक पूरा बैकग्राउंड क्या था जिसके कारण एक रेवोल्यूशन आया था, जो ट्रिगर्ड बाय सोशलिज्म के आइडियोलॉजी के थ्रू। जैसे क्वेश्चन भी आपका आ जाता है, क्या क्वेश्चन आ जाता है आ, कि what was the condition, economic conditions of Russia which led to the Russian Revolution, या what, what was the societal condition of Russia which led to the Russian Revolution. तो इस तरह से आपका अलग-अलग तरह से क्वेश्चन आ जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं रशियन इकोनॉमी को सबसे पहले, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या पॉइंट है कि it was mainly a agriculturalist economy. Russia की जो इकोनॉमी थी वो बेसिकली क्या, ये पॉइंट मतलब ये पॉइंट कहना चाह रहा है कि जो रशिया की बेसिकली इकोनॉमी थी वो क्या थी, एग्रीकल्चरलिस्ट इकोनॉमी थी। मतलब वहाँ की जो डिपेंडेंसी थी लोगों की, जो वहाँ पर पैसे आ रहे थे वो उसका मेन सोर्स जो क्या था वो, वो था एग्रीकल्चर। क्यों था, क्यों बोला जा रहा है कि वो, उनका मेन सोर्स ही एग्रीकल्चर था, क्योंकि वहाँ पर 85% population was engaged in agriculture sector.
मतलब वहाँ के जो 85 परसेंट जो लोग थे किस प्रोफेशन में इंगेज थे, तो वहाँ पर क्या थे, एग्रीकल्चर सेक्टर में इंगेज थे। अब वहाँ पर उस समय तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर नहीं होते थे, सॉफ्टवेयर कंपनी तो नहीं थी कि यहाँ पर लोग क्या होंगे, इंजीनियर बनेंगे और आईटी सेक्टर में जाएँगे। उस समय क्या थी कि ले देकर यही होता था, एग्रीकल्चर ही था ज़्यादातर। तो उस समय के जो लोग थे क्या थे, 85 percent Russian population was engaged in agriculture sector. और इसीलिए क्या थे कि मेन जो इकोनॉमी थी रशिया की वो किस पे डिपेंड, मतलब वो, वो उसकी इकोनॉमी क्या थी, मेन इकोनॉमी थी वहाँ की एग्रीकल्चरलिस्ट इकोनॉमी थी, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि cultivators produced for the market as well as for their own needs. अब देखिए जहाँ इतने सारे लोग इंगेज होंगे किसमें, इतने सारे जब लोग होंगे एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंसी होगी, इतने सारे लोग क्या करेंगे, अलग-अलग क्रॉप्स को ग्रो करेंगे, कल्टीवेट करेंगे, तो वहाँ पर क्या होंगे, ये अपने लिए तो पूरा पूरी तरह से कल्टीवेट करते थे, अपने खाने पीने की तो एकदम खूब खाते पीते थे। इसके अलावा ये मार्केट्स के लिए भी, it means कि दूसरे जगह के लिए भी बेच बेचते भी थे, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग वर्ल्ड वाइड भी ये मार्केटिंग करते थे, अलग-अलग जो ये ग्रो क्रॉप्स ग्रो करते थे। तो ये क्या करते, कल्टीवेटर्स अपने लिए भी प्रोड्यूस करते थे और उसके अलावा क्या करते थे, मार्केट्स मार्केट में भी बेचने के लिए ये कल्टीवेट करते थे और यही मेन सोर्स था रशियन इकोनॉमी का। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो क्या वहाँ पर मैंने क्या बता रहा हूँ आपको कि मैं आपको बता रहा हूँ कि वहाँ पर एग्रीकल्चर ही केवल परफॉर्म हो रही थी, तो क्या इंडस्ट्री नहीं थी रशिया में? वहाँ के लोग अब मान लीजिए तो केवल खाना ही तो नहीं होगा, कपड़े पहनना होगा, कपड़े पहनेंगे, उसके अलावा और भी आयरन स्टील से जुड़ी हुई काम वर्क करेंगे। तो क्या हाँ, क्या वहाँ पर कोई भी इंडस्ट्री नहीं थी? क्या वहाँ पर कपड़े वगैरह लोग क्या कैसे वो सारा बनाते थे? तो देखिए, तो वही मैंने नेक्स्ट पॉइंट लिखा है कि industry was found in pockets. Industry वहाँ जेब में पाया जाता था, ठीक है, जेब में पाया जाता था नहीं। ये देखिए यहाँ पर लिखने का तरीका है industry was found in pockets. इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब ये होता है कि इंडस्ट्री वहाँ पर मिजरेबल, मतलब बहुत ही कम थी, मतलब कि इतना कम थी कि वहाँ पर आप यहाँ पर जो स्टेटमेंट लिखा है कि industry was found in pockets, मतलब बहुत बहुत ही कम थी, बहुत नाक के बराबर वहाँ पर इंडस्ट्री थी। जो कि आपको मेजर इंडस्ट्री उस समय वहाँ थी तो वो थी पिट्सबर्ग में और मॉस्को में। तो ये देख लीजिए पिट्सबर्ग और मॉस्को क्या है, तो ये आपका मैप में देखिए, यहाँ पर ये देख रहे हैं ये सेंट पीटर्सबर्ग है और यहाँ पर मॉस्को है। यहाँ पर क्या थे, यहीं पे आपको इंडस्ट्रीज़ थी जो तो एक तो पहली बात तो रशिया में बहुत कम इंडस्ट्रीज़ थी, एकदम मिजरेबल थी, और उसमें भी आपको सेंट पीटर्सबर्ग और मॉस्को में ही क्या थी, मेजर इंडस्ट्रियल एरिया थी। But of the production was carried by the craftsman. ज़्यादातर इंडस्ट्रीज़ कहाँ थी, पिट्सबर्ग और मॉस्को में थी, और बहुत ही कम इंडस्ट्री थी। और ज़्यादातर जो ये आपका डिमांड्स जो फुलफिल होता था, जैसे कि क्लॉथ्स बनते थे या जो भी अलग इंडस्ट्रियल वर्क होते तो वो ज़्यादातर क्राफ्ट्समैन के द्वारा होते थे। क्राफ्ट क्राफ्ट्समैन क्या होते थे? तो बुनकर होते जो घर पे वगैरह छोटी मोटी इंडस्ट्री होती है, घर पे ही कुछ कल्टिवेट, जैसे कि मान लीजिए सूत काटना, चरखा चरखा वाला तो एक तरह से ये भी क्राफ्ट्समैन का काम हो गया। तो ये चरखा से अपना धागा सूत काट के एक कपड़ा बना रहे हैं। तो इस तरह की इंडस्ट्री उस समय थी। लोग घर में ही उससे वर्क करते थे छोटी छोटी इंडस्ट्रीज़ होती है, एक बड़े लेवल पे इंडस्ट्री नहीं थी, ठीक है। तो इस तरह से ज़्यादातर वो वर्क उस समय होते थे, वो किसके द्वारा होते? क्राफ्ट्समैन के द्वारा होते थे। और अगर इंडस्ट्री की बात किया जाए तो केवल बहुत कम इंडस्ट्रीज थी और ज़्यादातर इंडस्ट्री पिट्सबर्ग और मॉस्को में थी। नेक्स्ट है कि देखिए, लेकिन क्या हो रहा था, एटीन नाइन्टीज़ तक आते आते रेलवे का एक्सपेंशन होने लगा। कहाँ पे? रशिया में। एटीन नाइन्टीज़ तक आते आते रेलवे का एक्सपेंशन रशिया में होने लगा और रेलवे के एक्सपेंशन के कारण जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट होता है वो इंक्रीज़ करने लगा। फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या होता है? तो जैसे मान लीजिए आज हमारे कंट्री में गूगल है या एप्पल है, तो उन्होंने अपनी कंप यहाँ पर वो सामान बेच रहे हैं या इस्टेब्लिश किए, तो वो क्या हुआ, एक फॉरेन इन्वेस्टमेंट हुआ। एप्पल हुआ या गूगल हुआ, वो कहाँ है? अमेरिका की कंपनी है, लेकिन उन्होंने इंडिया में क्या किया है, इन्वेस्ट किया है। अब कोई कंपनी दूसरा फॉरेन कंट्री किसी दूसरे कंट्री में इन्वेस्ट क्यों करेगी? वहाँ से उनको प्रॉफिट होने वाला होगा तब ना, वहाँ पर उसके लिए क्या होगा, कंडीशन फेवरेबल होगी तब ना क्या करेंगे, वो इन्वेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर क्या था, ये फॉरेन इन्वेस्टर्स जो थे उनके लिए फेवरेबल कंडीशन क्या था, क्यों? क्योंकि रेलवे का एक्सपेंशन हो गया था रशिया में। अब रेलवे का एक्सपेंशन हो गया था तो वो इंडस्ट्री लगा सकते थे जिससे उसका सामान क्या होगा, एक से दूसरी जगह आसानी से ट्रैवल कर सकता था। तो क्या हुआ था, फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हुआ, जिसके कारण फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होने के कारण इंडस्ट्रीज़ भी क्या हो गई थी, काफ़ी इंक्रीज हो गई थी। जगह जगह क्या हो गए थे, इंडस्ट्रीज़ लगना अब शुरू हो गए थे। और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते थे क्या हो गया था, पहले जो कोल प्रोडक्शन होता था अब उसके मुकाबले जो कोल प्रोडक्शन है वो डबल हो गया था, ठीक है। देखिए इंडस्ट्रीज़ लगने लगी तो कोल प्रोडक्शन क्या हो गई, डबल हो गई। और आयरन और स्टील जो प्रोडक्शन होती थी वो क्या हो गई थी, क्वाड्रपल्ड हो गई थी, मतलब चार गुना। मतलब कोल और कोल प्रोडक्शन डबल हो गई थी, मतलब अगर पहले दस गुना होती थी तो अब बीस गुना हो रही है। और स्टील एंड स्टील प्रोडक्शन क्या हो गई थी, आयरन एंड स्टील प्रोडक्शन वो क्वार्टर पर मतलब चार गुना हो गई थी। जो पहले दस गुना होती तो वो चालीस गुना होने लगी आयरन और स्टील। तो इस तरह से क्या हो गई थी, मतलब चेंज हो रही थी। अभी देखिए यहाँ पर क्या है, इससे आपको क्या समझ में आ रहा है कि नो डाउट्स रशिया में इकोनॉमिक लेवल पर चेंजेज आई होंगी, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुई होंगी, लेकिन क्या है, let us see something about this growing industries. मतलब अब देखते हैं कि इन जो इंडस्ट्रीज ग्रो कर रही थी तो उनसे हमें क्या समझ में आता है, मतलब कि क्या बहुत चेंजेज आई थी, क्या रसिया में लोग बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुई थी, क्या सभी को बहुत मतलब बहुत पैसा आ गया था, क्या सब फरारी में घूम रहे थे? नहीं, कुछ और भी परेशानियां थी। ये जो इंडस्ट्रीज़ ग्रो कर रही थी, ये सब इंडस्ट्री जो आगे आ रही थी, बहुत ज़्यादा डेवलप हो रही थी, तो इस इंडस्ट्रियल सोसाइटी से कुछ परेशानी थी रशिया में। क्या परेशानी थी? तो देखिए, most industries were the private property of industrialist.
ज़्यादातर जो देखिए देखिए जिनके पास पैसा होगा वही क्या करेंगे, इंडस्ट्री लगाएँगे। तो जो ज़्यादातर जो इंडस्ट्री होती थी वो क्या होती थी, प्राइवेट प्रॉपर्टी होती थी, कि नहीं एक इंडिविजुअल्स के हाथों में प्रॉपर्टी होती थी, ठीक है, इंडस्ट्री होती थी, इंडस्ट्री होती थी। और जो उनका जो काम होता था that is the profit maximisation, ठीक है। अब आप क्या करिए, इसे कनेक्ट कीजिए कार्ल मार्क्स की आइडियोलॉजी से। कार्ल मार्क्स क्या बोलते थे कि प्राइवेट प्रॉपर्टी जो होती है वो क्या होती है, इंडिविजुअल्स ऑन प्रॉपर्टी होती है, और जो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होती है, खुद का प्रॉफिट बनाना, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मतलब इंडस्ट्री खोल के बैठे हैं तो ऐसा तो नहीं है कि चैरिटी करेंगे, सबको बोलेंगे अब नहीं नहीं, जो यहाँ पर प्रोडक्शन करो, वर्कर्स आओ यहाँ पर काम करो, प्रोडक्शन करो और अपने घर कार ले जाओ, मतलब अपने जो भी प्रोडक्शन हो रहा है अपने घर ले जाओ। इनका क्या होगा, पैसा लगाए हैं तो ये ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश क्या करेंगे जो ये प्राइवेट ऑनर्स होंगे, प्राइवेट इंडस्ट्रियलिस्ट होंगे, कि अपने जेब में खूब पैसा रखो और खूब अपना डेवलपमेंट हो, ठीक है। वर्कर्स का हो ना हो उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो कार्ल मार्क्स की जो आइडियोलॉजी थी, कार्ल मार्क्स भी यही बोलते हैं कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है वो इंडिविजुअल्स प्रॉपर्टी ओन प्रॉपर्टी होती है, जो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होती है वो उनकी सोच यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन किया जाए, और उसमें क्या होती है, उसमें वर्कर्स के साथ एक्सप्लॉयटेशन होती है, वर्कर का शोषण किया जाता है। ये कार्ल मार्क्स की आइडियोलॉजी है, तो आप इससे रिलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि अब यहाँ पर आपको ये समझ में आ रहा है, तो एक चीज़ यहाँ मन में आया होगा, क्या गवर्नमेंट यहाँ पर कोई रूल और रेगुलेशन नहीं बनाती थी? गवर्नमेंट तो वहाँ पर थी ना, सार निकोलस टू राजा थे, तो राजा जो थे वो किंग थे, तो वो कोई ऐसा रूल नहीं बनाते थे कि नहीं ये सब गलत हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं होना चाहिए, वर्कर्स का भी आप ध्यान रखिए, उसको एक्सप्लॉइट नहीं कीजिए। देखिए, was there not any regulation by government, क्या गवर्नमेंट के द्वारा कोई रेगुलेशन नहीं था? देखिए, government work to ensure maximum wage wages and limited hours of work. Government ऐसा नहीं करती थी, ऐसी नहीं है, गवर्नमेंट भी करती थी, गवर्नमेंट भी ऐसा इंश्योर करती थी, गवर्नमेंट बोलती थी कि सबको क्या करना चाहिए, कम से कम मैक्सिमम वेजेस मिलना चाहिए और लिमिटेड our, मतलब कि एक वर्क वर्क आवर्स होता है वो लिमिटेड होना चाहिए। लेकिन फिर क्या परेशानी थी, लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद often these rules were broken, मतलब इन सारी चीज़ों के बावजूद भी क्या होती थी, ये सारे रूल्स जो होते थे वो ब्रोकन कर दिए, मतलब तोड़ दिए जाते थे, ठीक है। वो ठीक है, ठीक है, हाँ बोला जाता था कि हाँ ठीक है हम पालन करेंगे, कुछ दिन चलता था और फिर सारे रूल्स को क्या कर दिया जाता था, तोड़ दिया जाता था। और तोड़ने के बाद क्या होता था, तो लॉन्ग वर्किंग आवर्स, मतलब काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक काम करवाए जाते थे, अप टू सिक्सटीन आवर्स, सोलह सोलह घंटे तक काम करवाया जाता था, ठीक है। अब सोच सकते हैं कि वर्कर्स की उस समय कंडीशन कैसी होती थी। वर्कर्स की कंडीशन इतनी ख़राब होती थी कि सोच, मतलब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता था, एक तरह से उनको वर्क करना है, सोलह सोलह घंटे काम करेंगे तो उनकी हेल्थ भी कितनी ख़राब होगी, उसके अलावा वो एजुकेशन नहीं ले पाएँगे, बहुत सारी ऐसी परेशानी होती थी। इसके अलावा वर्कर्स वर एकोमोडेटेड इन, मतलब सोलह सोलह घंटे काम करवाना है, ठीक है, आज के समय के डबल।
उसके अलावा वर्कर्स जो होते थे, workers were accommodated in rooms, dormitories etc. ये सारा क्या होता है तो इसको समझिएगा कि जैसे उस समय वर्कर्स जो रहते थे तो ऐसे नहीं कि उनको बहुत बड़ा होटल दे दिया जाता फाइव स्टार, एक बहुत ही परेशानी के साथ रूम्स और डोरमेट्रीज में रहते। डोरमेट्रीज क्या होता है तो एक सिंगल सा बेड होता है, जैसे उसमें एक बाइफ्रिकेट करके एक बहुत सारे एक रूम में बहुत सारा एक अलग अलग बेड दिया जाता है और उसमें शिफ्ट वाइज उनको सोना होता था। मतलब कि छः घंटे आपको सोना है, फिर नेक्स्ट छः घंटे आपका काम पर चले जाओ, नेक्स्ट छः घंटे उस पर दूसरे आकर सोएँगे। तो इस तरह से शिफ्ट में उनका सोना होता था डोरमेट्रीज में। और इस तरह का एक सेक्शन होता था जहाँ पर बहुत ही बहुत ही परेशानी के साथ सोना पड़ता था, एक बहुत ही कंजस्टेड एरिया होता था। इस तरह से मतलब उनको डोरमेट्रीज में सोना होता था। रूम्स भी उनको बहुत ज़्यादा परेशानी के साथ उनको क्या होता है रूम्स में उनको फैसिलिटीज़ अच्छी नहीं थी, बहुत ही ज़्यादा सैनिटेशन मतलब कि होता है ना एक तरह से गंदगी थी वहाँ पर बहुत ज़्यादा। इसके अलावा खाने पीने की अच्छी व्यवस्था नहीं थी। तो इस तरह से बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लॉयट किया जा रहा था वर्कर्स को, ठीक है। यहाँ पर हमने देख रहा है इंडस्ट्रियल सोसाइटी आने से, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होने से इकोनॉमी नो डाउट्स बहुत ज़्यादा डेवलप कर गई, लेकिन जो वर्कर्स की कंडीशन थी वो क्या हो रही थी, धीरे धीरे ख़राब ही हो रही थी, उनकी कंडीशन अच्छी नहीं थी, ठीक है। ये सारा हमने एक रशियन इकोनॉमी समझा है कि इकोनॉमी तो डेवलप हो रही थी लेकिन वर्कर्स की कंडीशन ख़राब हो रही थी। ये मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। कोई डाउट्स होगा एक भी पॉइंट्स में तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, you can ask me frequently. Next classes में हम लोग रशियन सोसाइटी समझेंगे और उसके बाद हम एक पूरा पूरा बैकग्राउंड समझ जाएँगे। चलिए, thank you, thank you.